नमस्कार, मैं प्रभात कुमार और आप देख रहे हैं NewsOne11। लालू प्रसाद यादव ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की थी अपनी जमानत के लिए। क्या कुछ मामला है, चलिए सुनते हैं अपने सहयोगी अविनाश सिंह से।
हाँ बिल्कुल प्रभात, सुप्रीम कोर्ट में लालू प्रसाद यादव ने अपने जमानत के लिए याचिका दायर की थी। हालांकि उस पर सुनवाई हुई है और सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि दो हफ्ते का वक्त दिया है और इसमें एक नोटिस मांगा है, यानी कि एक निर्देश जारी किया है जिसमें CBI से सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि क्या कुछ मामला है, क्या कुछ चीज़ें चल रही हैं, किस तरीके से ये जो जमानत मांग रहे हैं या फिर क्या कुछ है, उसके लिए आप एक बार फिर से चीज़ों को ठीक वो करें और उसके बाद से अपना एक फीडबैक सुप्रीम कोर्ट में दे, जिसको लेकर अब CBI के हाथ में है कि दो सप्ताह के अंदर वो क्या रिपोर्ट पेश करती है, किस तरीके से वो देखती है। लेकिन फिलहाल ये है कि उनकी जो सुनवाई है वो टाल दी गई है। दो सप्ताह के बाद जब तक वो रिपोर्ट आएगी नहीं CBI की, तब तक उन पर किसी तरीके की फिलहाल कोई सुनवाई नहीं होने वाली है। हालांकि जिस तरीके से रांची हाई कोर्ट में उन्होंने जमानत की याचिका दायर की थी, उसके बाद से रांची हाई कोर्ट ने भी उनकी जमानत याचिका खारिज कर दी थी। खारिज करने के पीछे रांची हाई कोर्ट का ये, ये दलील थी कि इन पर कई ऐसे आ, मामले हैं जिन पर फिलहाल इनको कोई जमानत नहीं दे जा सकती है। लेकिन अगर लालू प्रसाद यादव की माने और उनके सहयोगियों की माने, राजद की माने, तो वो कई अपने स्केल दे रहे हैं, कई चीज़ें बता रहे हैं। एज तो एक तो एक एज फैक्टर बता रहे हैं कि इनकी एज जो है काफ़ी ज़्यादा हो गई है और ये काफ़ी लंबे समय से सजा याफ्ता हैं और फिलहाल रांची के जो रिम्स हैं उसमें इलाजरत हैं, उनकी तबीयत भी ख़राब चल रही है। दूसरा, मेडिकल बेस पे उनके लिए जमानत याचिका मांगी जा रही है, जमानत की क्या अर्जी है क्या नहीं है, तो वो अब CBI के हाथों में है कि किस तरीके से रिपोर्ट आती है और क्या कुछ है। तो फिलहाल बड़ी खबर यही है कि लालू प्रसाद यादव को फिलहाल तो दो हफ्ते से ज़्यादा का भी इंतजार करना पड़ सकता है। फिलहाल उन्हें किसी तरीके की कोई राहत मिलती हुई नहीं दिखाई दे रही है। और बताया भी जा रहा है कि lalu yadav की जो होली है वो इस बार भी फीकी नज़र आ रही है, क्योंकि वो रांची के रिम्स में ही इलाजरत रहेंगे, उन्हें जमानत नहीं दी जा रही है। प्रभात।
जी हाँ, तो सुना आपने, इस बार लालू की होली फीकी हो रही है। लालू के रंग इस होली में फीके पड़ रहे हैं। इससे ऐसी तमाम खबरों को के लिए हमारे साथ जुड़े रहें।
NewsOne11 के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।